Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल jiojeevan पर हार्दिक स्वागत है। महिलाओं के नाक के दाईं ओर तिल होने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, शरीर पर पाए जाने वाले ये काले निशान, जिसको कि हम तिल भी कहते हैं, हमारे भविष्य और चरित्र के बारे में बहुत कुछ बताते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में शरीर पर पाए जाने वाले इन तिलों की विस्तृत विवेचना की गई है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार हर तिल का अपना एक खास महत्व माना जाता है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को महिलाओं के नाक के दाईं ओर तिल होने का मतलब बताऊंगी। तो आइए जानते हैं कि यदि किसी महिला के नाक के दाएं भाग में तिल होता है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिस भी किसी महिला के नाक के दाईं तरफ तिल पाया जाता है तो ऐसी महिलाएं सुंदर, भाग्यशाली और पुत्र को जन्म देने वाली मानी जाती हैं। ऐसी महिलाओं में गजब की आकर्षण शक्ति होती है और इनके पति इन्हें प्रेम करने वाले होते हैं। ऐसी महिलाओं को अच्छे से पता होता है कि अपने पति को खुश कैसे रखा जाए। कुल मिला के इनका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा हुआ देखा जा सकता है। दोस्तों, ऐसी महिलाओं का मायका पक्ष मजबूत होता है और जीवन में इन्हें मायके का सहयोग प्राप्त होता रहता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिस भी किसी महिला के नाक के दाईं ओर तिल होता है, ऐसी महिलाएं मेहनती, बुद्धिमान और आत्मविश्वास से भरी हुई देखी जा सकती हैं, जिसके आधार पर इन्हें जीवन में सफलता की प्राप्ति अवश्य होती है। दोस्तों, ऐसी महिलाओं का व्यवहार अच्छा होता है, जिसकी वजह से ये किसी का भी मन मोह लेती हैं। जिस भी किसी महिला के नाक के दाईं ओर तिल होता है तो ऐसी महिलाएं विश्वास पात्र भी कही जाती हैं और इन्हें रिश्ते निभाना अच्छे से आता है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में मैं आप सभी को शरीर के अन्य भागों पर तिल होने का मतलब बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आज की दी गई सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।